जेडियू में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। ऐसे सवाल उठने लगे हैं एक ट्वीट के बाद ट्वीट था बिहार सरकार मंत्री अशोक चौधरी का जिसमें रूने लंबा चोड़ा एक कविता से लिखी है और बड़ती उम्र पर तंज कसा है अब जानकार का यास लगा रहे हैं कि नितिश कुमार के बारे में हैं नितिश कुमार ने अशोक चौधरी को मिलने के लिए बुला लिया मिलकर लोटे करीब दिल घंटे मुलाकात हुई और मिलकर जब लोटे तो अशोक चौधरी नितिश कुमार को अपना मानस पिता बता रहे थे सब कुछ बदल गय हमारे साथ होंगे हमारे वरिस साथ ही पंकत जी पहले तो मुझे लगता है जो लंबा चोड़ा ट्वीट है वेबर लोगों को बता जें जिसकी बड़ी चर्चा हो रही है शुक्षोधरी की इसमें उन्होंने लिखा है एक दो बार समझाने से यदि कोई नहीं समझ रहा है तो सामने वाले को समझाना छोड़ दीजे बच्चे बड़े होने पर वो खुद के निर्णे लेने लगे तो उनकी पीछे लगना छोड़ दीजे गिने चुने लोगों से अपने विचार मिलते हैं यदि एक दो से नहीं मिलते तो उन्हें छोड़ दीजे एक उम्र के बाद कह रहा है तो दिल पर लेना छोड़ दीजे अपने हाथ कुछ नहीं ये अनभव आने पर भविश्य की चिंता छोड़ दीजे यदि इच्छा और शमता में बहुत फर्क पड़ रहा है तो खुद से अपेक्षा करना छोड़ दीजे हर किसी का पद कद मद सब अलग है इसलि उम्मीदे करना छोड़ दीजे ये लम्मा शौड़ा ट्वीट है अशोग चौदरी का जो बड़ा चर्चा कवेश है बना हुआ है उसके बाद किन तेशकुमार से मलाकात और फिर भावनाय पलड़ जाना क्या चल रहा है जेडियों में बहुत कुछ चल रहा है जेडियों म बहुत चिंते थे हैं हकीकत यह और भविश्च को लेकर के चिंते थे और बरतमान को लेकर के भी चिंते थे बरतमान को लेकर के इसलिए चिंते थे क्योंकि नितीशकुमार वो पुराने वाले नितीशकुमार नहीं है ये बात आप जालने चाहें नितीशकुमार अगर पु यही एक ऐसा चुनाओ है इस पांच साल में नितिशकुमार की यात्रा के बारे में आप सुने नहीं होगी है। उनको दिक्कत हो जा रही है। अब समझे कि असोख चौधरी कभी नितिशकुमार के साथ गलवाईया करते देखे जाते थे। होते हैं रुकने वाले। यह सारा कुछ हुआ। तो यह हो तो रहा था नितिशकुमार के कहने पर और एक टाइम कारिकारी अद्यक चुभी थे। तो आप समझें बहुत पावरफुल थे। और असोख चौधरी की ललन सिंग की कार्ट में असोख चौधरी को कैसे उपर बढ़ाया गया था आगे किया गया था। यह सब हम लोगों ने देखा था। लेकिन ऐसा हुआ क्या कि अशोख चौधरी शेर और साहिराना अंदाज में उतर आएं यह भी समझना बहुत जरूरी है। तो एक चीज मैं आपको कह दूँ ऐसे मैंने आपको कुछ एक सप्ता पहले ही करीब आपके साथ मैंने एक शोख किया था और बता था कि किस तरीके से जेडियू में गैंग बना हुआ है और जेडियू में किस तरीके से कि ललन सिंग और अशोख चौधरी दोस्त होगा है और विजय चौधरी अशोख चौधरी के पीछे पढ़ गए हैं यह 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 इंटर्नल डाइनमिक्स है अब संजय जहां इन सब के बीच में क्या कर रहे हैं यह भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है दर असल अशोख के लिए बीजेपी से रिष्टे अच्छे बना करके रखना है तो दोनों इस काम में लग गए हैं पहले संजय जहां को लगता था कि हमी हमी से रिष्टा बनेगा या बिगड़ेगा क्योंकि एक तो आरसीपी सिंग थे उनको निकाल दिया गया अब ललन सिंग भी प्रदान संजय जहां की जो जरूरत थी उसको पूरा करने के लिए ललन सिंग भी काफी अगरसर दिखाई पड़ रहा है तो एक competition यहां पर है दूसरा competition राज में है क्योंकि नितीज कुमार जब अपने full capacity में नहीं है अपने स्वास्त की वज़े से तो आखिरकार political decisions लेने के लिए उ अब उनमें करीबियों में नाम विजय चौधरी काता है और अशोक चौधरी काता है अब अशोक चौधरी के साथ ऐसा क्या हो गया कि ट्विटर पे एक्स पे उनको कभी ताएं लिखनी पड़ रही है और आपने पढ़ करके सुनाया कि कोई उम्र दराज वेक्ती आपकी ब पटकनी दे दिया है बतलब आप समझ लीचे अब बाट बात यहीं लगती है अब पटकनी दे दिया तो अभी राजिकार कार्णी में सब लोग थे असोक चौधरी का ही नाम नहीं यह जान लीचे श्याम रजक पार्टी में आ गया है वो भी दलित हैं अब असोक चौधरी इकलोते दलित के बड़े नेता थे और लोग सबाचुनाओं से पहले गाउं गाउं घूम करके दलितों को इकठा कर रहे थे अब श्याम रजक आ गये हैं जिनको रास्टिय महासचिब बना दिया गया पाटी तो अब समझे कि असोक चौधरी को लग रहा कि यह तो मेरा इल आज करने के पीछे की कहानी क्या है वो भी बड़ा इंट्रेस्टिंग यह जान लिए तो आप पूछना चाहेंगे कि भाई कहानी क्या है विल्कुल क्यों ऐसा क्यों हुआ है देखिए कहानी के पीछे आपको लोग सबाचुनाओं में जाना पड़े लोग सबाचुनाओं म और वो जीत भी गई समस्ति पूर निशित तोर पर सुरक्षित रिजर्वड लोग सभा सीठ है लेकिन वो इलाका तो विजय चौधरी का है अब विजय चौधरी के इलाके में असोग चौधरी की बेटी गुज जाए ये विजय चौधरी को कैसे पसंद हो तो असोग चौधर असोग चौधरी की बेटी के खिलाब मैदान में थे तो जेडियू के दो बड़े मंतरी के पुत्र और पुत्री मैदान में थे एक एंडिये से थे दूसरे एंडिया से थे और नितीज कुमार से किसी ने नहीं पूछा था बात समझेग़ तो कहीं न दागवार गुजर रह थी और असोग चौधरी ने ऐसा कर दिया एलजेपी रामविलास से उतार दिया जो पाटी परिवारबाद का बिरोध करती है एक लौता ऐसा छेत्रिय दल है जिसके नेता पर परिवारबाद का अरोप नहीं है लेकिन उसके दो बड़े मंत्री अपने बच्चे को मैदान में उतार रहे हैं वे एक असोग चौधरी हैं दूसरे मैसौर अजारी है अब सोचिया असोग चौधरी सोच लगए थे कि मेरी बेटी तो एंडियसे से लड़ी है बेती ने जेडियू का भीरोध तो किया नहीं और मैसौर अजारी अपने बेटे को जीताने के लिए काम किया इसलिए महस्वर हजारी को पार्टी से निकलवा देंगे पर ऐसा हो नहीं क्योंकि महस्वर हजारी के पीछे खड़े हो गए विजय चौधरी और विजय चौधरी इसलिए खड़े हो गए क्योंकि वीजे चौधरी को लगा कि इलाका तो मेरा है बहुत सराय रंजन से जितता हूं लेकिन सब को पता है कि समस्तिपुर जिले में कोई भी आएगा तो वो मेरी मर्जी से आएगा तो इसमें असोग चौधरी की बेटी का दखल हो गया मतलब असोग चौधरी का दखल हो तो मेरे इलाके में असोग चौधरी का दखल इसलिए क्यों नहीं असोग चौधरी का काम लगा दिया जाए तो असोग चौधरी का काम ल कभी बन गए और दूसरा असोक चोधरी की भावनाएं जो दिल में दफन थी वो बाहर इसलिए आने लगी क्योंकि स्यामरजक बुला दिये गए तो स्यामरजक बुला दिये गए उनको इंपोर्टेंट जिम्मेदारी दे दी गई तो उनको लगा कमाल है एक तो हम पार्टी मे इतने ताकतवर कद्दावर मेरे कहने पर महस्वराजारी का कुछ ने बिगड़ा और दूसरा स्यामरजक को ला दिया गया मतलब मेरा रिप्लेस्मेंट खो जा जा रहा है क्या इसलिए उनकी भावनाएं जो है वो एक्स के जरीए बाहर आ गई और बाहर आ गई तो फिर नि प्राइमेट चेंजर, ग्लोबल लीडर के रूप में देखा जाता है अगर उनकी शान के खिलाब किसी ने कुछ बोला तो उनको बक्सा नहीं जाएगा जिस तरीके से ये जेडियू के प्रवक्ता, मेन प्रवक्ता ऐसे बाहर आ गए, मतलब ऐसे लगा जैसे कि अगर निती जहानाबाद में बहुत कुछ बोल करके आ गए थे, तो आप समझिये कि मुझे लगता है कुल मिला करके, कि असोख चोधरी के खिलाब तो गेम हो गया, गेम हो गया, मगरा जो मुलाकात हुई नितीश कुमार से, एक घंटे उतारे लंबी चली, एक बात जान लीजे, निती ठीकाना देख लीजे, फिर जेडियों में तो आप ठीक से रह नहीं पाईएगा, और अपना ठीकाना देख लीजे का मतलब यह है, कि आप क्या करिएगा, आप ठीक है, मंतरी बने रहे हैं, लेकिन मुख मंतरी का अशिरवात तो प्राप्त होगा नहीं, और वहां पर निती सर है, तो काम वही होगा, जो सीम चाहेंगे, तो आप एक रबर स्टांप मंतरी बने रहेंगे, और आपके नीचे का बीरोक्राइसी, आपका कुछ सुनेगा ही नहीं, तो होगा कि आपका, आप किसी काम के नहीं रह जाएंगे, और दूसरी बड़ी बात, अगर आप ज़्य सादा बोलेंगे, तो हम ले तो आएं स्याम रजक, तो ये जान लिजे, तो स्याम रजक महेशो रजारी भी सिडुल कास सही आते हैं, और उसके बाद पासवान समास से आते हैं, स्याम रजक आ गए, और फिर आप ये जान लिजे, इधर विजय चौदरी पीछे से समर्थन साद दे ही रएं, साद दे ही रएं, तो हो गया खेल, तो ये समझे हैं कि ये जो खेल पूरा चल रहा है, ये तो साब दिखाई पड़ रहा है, कि अशोक चौदरी को घेड़ दिया किया, अब अशोक चौदरी डेढ घंटे में सफाई दे रहा होंगे, बहुत तरह के बाते करें करें लेकिन असोग चौधरी को एक बहर घेड़ तो दिया गए अब याद होगा आपको कि राष्टियत्यक्ष ललन सिंग को हटाना था राष्टिय braárias से तो यही नितिश कुमार भरी सभा में असोग चौधरी से डांट मतलब असोग चौधरी ललन सिंग को जवाब दे देते थे नहीं तो किसकी हिम्मत की ललन सिंग रास्टी अध्यक्छों और उनको जवाब दे दे ये तब ही संबब होगा जब नितीज कुमार का वरद हस्त उस नेता को प्राप्त होगा तो ये तब क्यों हो रहा था क्योंकि नितीज कुमार का वरद हस्त उप्राप्त था इसलिए असोग चौधरी जवाब दे रहा थे इसलिए असोग चौधरी रास्टी अध्यक्छ ललन सिंग के मना करने के बाब जूद बर्बिघा जा रहे थे उनके मना करने के बाद जो जमूई जा रहे थे तो ये खेल जो चल रहा था उस समय असोग चौधरी मोहरे के तरह इस्तेमाल हो रहे थे इस समय कोई और इस्तेमाल हो रहा होगा लेकिन अंदर की कहानी ये है कि विजे चौधरी ने असोग चौधरी को सेट कर दिया यह जो politics में शह और मात का खेल होता है उस सह और मात के खेल में विजय चौधरी ने असोग चौधरी को मात दे दी अब यहां से असोग चौधरी कैसे बचते हैं कैसे अपने आपको बचाते हैं और वापस कैसे दाव खेलते हैं ये उनके राजनितिक कौसलता का परिचे देगा लेकिन आज की स्थिती में अशोग चौधरी के सामने एक श्याम रजक भी आ चुके हैं जिनका नाम है लोग जानते हूं तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि ये पूरा डाइनमिक्स जो जे डियू के भीतर का है वो होगा तो निश्क कुमार से मीटिंग के तुरंद बाद जब निगलते हैं और मीडिया से बातचीत में कहते हैं कि मेरा सोचल मीडिया पोस्ट सामाने था मैं निश्क कुमार के खिलाफ क्यों ट्वीट करूंगा निश्क को मैं मानस पिता मानता हूं जितना प्यार मज़ने सबता है कौन क्या बोलता उसे मुझे फरक नहीं पड़ता मैं पार्टी से नाराज नहीं हूँ हमारा लक्ष 2025 का चुनाओ है चोधरी ये इतना लंबड चबड़ा उन्हों न एक चोधरी ने बयान दिया है और साफ तरव्म दोजर परचिस के लक्ष बता दिया है यह बता दिये कि पार्टी में रहने वाला हूं और हमारा पार्टी के जो लक्ष है वही मेरा भी लक्ष है चुनाओ और दिस कुमार को मानस पिता नहीं बताएंगे तो आप मानस पिता नहीं बताएंगे तो आज के समय में आप NDA में सर्वाइव कर पाएंगे आप ये देख लिजे ये तो जेडियो में हैं समराट चौदरी को अपना पगड़ी खोलना पड़ाना उनको अपना सिर मुढवाना पड़ाना समराट चौदरी से अध्यक्षपद ले लिया गया ना समराट चौदरी अव एक उपमूख मंत्री है क्योंकि नितीश कुमार की जरुरत केंद्र में और नितीश कुमार की जरुरत राज्य में नितीश कुमार एकलोते ऐसे लीडर है फोर्ज करिये अगर यही इंडिया गटवन्द नितीश कुमार को अपने साथ जोड़े रखने में कामयाब होती है तो क्या इस्थिती होती बिहार की प्रदेश शिकाई तो कोई नितीश कुमार जो BJP की काई है वो तो नितीश कुमार को साथ लेना नहीं चाहती है। लेकिन केंदर को समझ में आ चुका था, उसका जो feedback system था, वो केंदर को बता चुका था कि नितीश कुमार के बगर आपकी स्थिति अच्छी होने नहीं जा रही है। और नितीश कुमार फिर आ गए इंडिये में क्योंकि इंडिया गटवंदन में उनको तबज्जो नहीं मिल रहा था। और आज के डेट में लोग सभा चुनाओ के बाद नितीश कुमार की जरूरत केंदर में भी है और राज्य में भी है। नितीश कुमार के पास 12 ही सांसदों लेकिन नितीश कुमार की जरूरत बहुत जादा है। तो यह समझी है कि असोग चौधरी कैसे बोलेंगे। वो तो कहेंगे मैं मानस पिता समझता हूँ, मैं बहुत तरह की बात समझता हूँ, क्योंकि यह भावना है छिपाए छिपी नहीं बाहर निकल गई, यह दर्द है। और दर्द को इन्होंने बाहर बया कर दिया। और बया कर दिया तो निश्ची तोर पर नितीश कुमार बुलाएं होंगे, बहुत तरह की बाते कहें होंगे, डाटे भी होंगे, प्यार भी किये होंगे, फटकारे भी होंगे। तो कि नितीश कुमार का भी जो style of politics है वो कई parallel lines अपने साथ ले करके चलना चाहते हैं। अगर आपको आगे बढ़ाएंगे तो आपकी काट में एक दूसरे को भी पीछे लगा देगे। ये बात आप जान लिजे नितीश कुमार किसी को आकेला नहीं छोड़ते हैं। आप देखिए संजय जहा कारीकारी अध्यक्ष बने संजय जहा के बारे में लगा कि ठीक है ये ब्रीज का काम करेंगे। बीजेपी और जेडियू के बीच में तो ठीक है उनको राजसभा भेज दिये लेकिन मंत्री ललन सिंग को बना दिये। अब दोनों एक दूसरे से कंपीट करते रहें कि बीजेपी के नजदीक कौन, बीजेपी से बातचीत करेगा कौन, क्या करेगा कौन, ये सब तरह की बाते हैं। तो सवाल ये उठता, ये नितिश का स्टाइल है। नितिश कुमार को भी रास नहीं आया, कि अरे मेरे छत्र छाया में पल रहे दोनों ने था, अपने बच्चे को लोग सभा चुनाव लड़ा रहे हैं। और उसमें उनको लगा कि असोग चौधरी मेरे जादा करीब थे, असोग चौधरी ने ऐसे कैसे कर दिये। तो ये समझें दरसल ये लड़ाई विजय चौधरी वरसेज असोग चौधरी जिसमें विजय चौधरी हार गया है। देखें राजनीती बड़ी लंबी खेल होती है। जिनने कहा कि राजजीत में कभी भी पासा परड़ सकता है, तो परड़ता है कि नहीं, बाकि आपके क्या विचार हैं स्पूरी गुडांगलित के बारे में जो चल रहा है विहार में, जेडियू में, हमें कोईन बॉक्स में लेकर जरूरू पताईए, देखते रहें, टीव